नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुशील और स्वागत है आपका Sk study times के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों यहाँ वैसे ही क्वेश्चंस कराए जाते हैं जो सेट पैटर्न के होते हैं और पिछले एग्जाम्स के पूछे गए प्रश्न होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मैथ पार्ट वाइज कराया जाता है, रिजनिंग पार्ट वाइज कराया जाता है फ्रेंड्स। तो रिजनिंग का पार्ट नंबर अठारह है। इससे पहले आप सभी पार्टों को फ्रेंड्स एग्जाम से पहले पहले जरूर देख लेंगे ताकि आने वाले एग्जाम्स के लिए फ्रेंड्स आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। इस वीडियो में फ्रेंड्स अभी हम लोग देखेंगे पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न बहुत ही आसान तरीके से फ्रेंड्स जो एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स क्लास को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप स्क्रीन पर लग चुका फ्रेंड्स। अगर आप किसी भी प्रश्न का आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर कर लेंगे। फ्रेंड्स प्रश्न कहता है आपसे कि प्रश्न चिन्ह वाट के अंकित स्थान के लिए सही संख्या ज्ञात कीजिए। यानी कि फ्रेंड्स जो आपको यहाँ से वाट दे रखा है फ्रेंड्स, यहाँ पे जो वाट का चिन्ह दे रखा है यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी। तो फ्रेंड्स इस तरह के प्रश्नों को आप सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ से कि यहाँ से फ्रेंड्स आपको वाट यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ से कि अगर बारह को सात से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको चौरासी मिल रहा है और सेम कंडीशन तो आप समझ लीजिएगा फ्रेंड्स ये क्वेश्चंस बहुत ही बेहतरीन आपके लिए। फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ से कि अगर हम बारह को सात से मल्टीप्लाई करते हैं फ्रेंड्स तो हमें चौरासी मिल रहा है। उसी प्रकार फ्रेंड्स अगर हम इक्कीस को चार से मल्टीप्लाई करते हैं तो इक्कीस चौक भी चौरासी मिल रहा है। यानी कि फ्रेंड्स इस टर्म को इस टर्म से गुणा किया गया और इस टर्म को इस टर्म से गुणा किया गया। सेकेंड टर्म में देखते हैं क्या सेम फॉलो करेगा फ्रेंड्स। अगर सेम कंडीशन सेम चीज इसमें भी होगा तो फ्रेंड्स इसमें भी होगा ही होगा। तो फ्रेंड्स आप देखेंगे अगर हम चौदह को नौ से मल्टीप्लाई करते हैं, ये चौदह और इस नौ को हम मल्टीप्लाई करते हैं फ्रेंड्स तो चौदह नमा एक सौ छब्बीस आता है, बिल्कुल आता है। फिर अठारह को फ्रेंड्स अगर हम सात से मल्टीप्लाई करते हैं, अठारह को हम सात से मल्टीप्लाई कर लिए फ्रेंड्स तो अठारह सते एक सौ छब्बीस भी आता है, जो कि बिल्कुल सही है। सेम कंडीशन सेम चीज फ्रेंड्स हम यहाँ पे अप्लाई करके देखेंगे। यहाँ से अठारह और आठ दे रखा है आपको, तो अठारह और जब आठ दे रखा फ्रेंड्स तो आपको यहाँ से एक सौ चौवालीस मिल रहा है। अठारह को आठ से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो एक सौ चौवालीस आपको मिल रहा है। सेम कंडीशन फ्रेंड्स यहाँ से चौबीस को वाट है, यानी कि चौबीस को फ्रेंड्स हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि हमें कितनी मिलनी चाहिए, तो फ्रेंड्स हमें एक सौ चौवालीस मिलनी चाहिए। तो यहाँ से अगर x हम मान के चलते हैं, कोई दिक्कत आप नहीं भी मानिएगा कोई दिक्कत नहीं, वाट मान सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक सौ चौवालीस बाई चौबीस अगर आप करते हैं, एक सौ चौवालीस बाई चौबीस करते हैं फ्रेंड्स तो आप इसे कट कर सकते हैं यहाँ से फ्रेंड्स कितनी बार में, तो छह बार में फ्रेंड्स कट रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर बी रहा है। देखेंगे यहाँ से फ्रेंड्स बहुत अच्छी सी प्रश्न था फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। अगर फिर से समझना चाहते हैं तो समझ लेने फ्रेंड्स आपको। किया क्या है फ्रेंड्स, यहाँ से सात को बारह से गुणा किया चौरासी मिल रहा है, इक्कीस को चार से गुणा किया चौरासी मिल रहा है। सेम कंडीशन चौदह को फ्रेंड्स नौ से मल्टीप्लाई किया गया है तो एक सौ छब्बीस आ गया, और सात को अट्ठारह से मल्टीप्लाई किया तो एक सौ छब्बीस आ गया। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ से जो आपको आया है एक सौ चौवालीस बटा चौबीस, यानी कि अगर आप दो से काटिए तो दो इकाई दो, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, तो बारह छः बहत्तर में सिंपल भी कर दिया यहाँ से आपको लीजिए, ये छः आ गया आंसर्स। यानी कि friends option number B is right answer, option number B is correct answer. तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चंस आप समझ गए होंगे, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं होगी। किसी भी प्रश्न में फ्रेंड्स आपको डाउट्स है, कंफ्यूजन है, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे और ये सारे प्रश्न फ्रेंड्स आपको संडे के कमेंट बॉक्स में सारा सॉल्यूशंस आपको दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पे कि लड़कों की एक पंक्ति में बाएं छोर से माहीपाल का स्थान सत्ताईसवां है, जबकि दाएं छोर से अशोक का स्थान सत्ताईसवां है। तो इन दोनों के बीच जो फ्रेंड्स कितने लड़के हैं ये आपको बतलानी है। बहुत ही सिंपल है, ध्यान से समझिएगा फ्रेंड्स, इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बार बार आते ही आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से कि टोटल जो पंक्ति है, इस पंक्ति में टोटल संख्या कितनी है, टोटल उनचास है। टोटल कितना है फ्रेंड्स, टोटल उनचास है। लेकिन कहता है फ्रेंड्स यहाँ से कि बाएं छोर से माहीपाल का जो स्थान है वह सत्ताईसवां है। बाईं छोर से अगर हम इधर से चलते हैं फ्रेंड्स, बाईं छोर से, तो यह कितना है, सत्ताईसवां है। किसका, माहीपाल का है। और टोटल कितना फ्रेंड्स, उनचास है। तो अगर ये स्थान माहीपाल का है तो इधर कितना होगा फ्रेंड्स, तो आप उनचास माइनस अगर सत्ताईस करते हैं, उनचास माइनस अगर आप सत्ताईस करते हैं फ्रेंड्स, ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चंस बहुत ही प्यारा है, बहुत ही आसान है। सत्ताईस उनचास माइनस सत्ताईस करते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ से आपको बाईस आ रहा है। यानी कि फ्रेंड्स बाईस जो लड़का होगा, बाईस जो लड़का होगा फ्रेंड्स वह कहाँ होगा, बाईस लड़का इधर होगा, सत्ताईस तो यहाँ तक है, बाईस यहाँ तक होगा। बट इसके बाद क्या कहता है फ्रेंड्स कि दाएं छोर से अशोक का स्थान सत्ताईसवां है। यानी कि फ्रेंड्स अगर इधर से बात करते हैं, दाएं छोर से बात करते हैं फ्रेंड्स, तो सत्ताईसवां स्थान है अशोक का। तो अगर बाईस तक स्थान यहाँ आ रहा है, ध्यान से समझ लीजिएगा, बाईस तक यहाँ आ रहा है फ्रेंड्स, तो अगली जो स्थान आएगा, मैं यहाँ से कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना होगा फ्रेंड्स। यहाँ से बाईस तक अगर आ रहा है, ठीक है ना, बट उसका सत्ताईसवां स्थान है ना, इधर से सत्ताईसवां है, तो अगर बाईस तक फ्रेंड्स ये यहाँ आ रहा है, क्योंकि इधर से ये सत्ताईस है, इधर से ये बाईस आ गया, ये समझना होगा आपको। तो तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस और ये सत्ताईस मान लेते हैं, ये सत्ताईस। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप देखेंगे, यहाँ से बाईस तक तो यहाँ आ रहा है, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, यानी कि सत्ताईसवां स्थान उसका यहाँ आ रहा है, ठीक है ना। तो अब कहता है कि इन दोनों के बीच में फ्रेंड्स, इन दोनों के बीच में जो स्टूडेंट्स होंगे, जो लड़के होंगे, वो कितने होंगे। तो मैं यहाँ से एक बार बैक कर लेता हूँ, इस सबको हटा देता हूँ, यहाँ से देखेंगे। अब इन दोनों के बीच में जो फ्रेंड्स स्टूडेंट्स रहेंगे वो कितने होंगे, यानी कि बाईस और ये इधर से है इसका सत्ताईस, समझिएगा थोड़ा सा दिक्कत होगा आपको समझने में, और इसका सत्ताईस मान लेते हैं यहाँ से। तो इन दोनों के बीच में जो फ्रेंड्स टोटल स्टूडेंट्स होंगे, तो इधर बाईस हुआ इसका स्थान और इधर सत्ताईस हुआ, तो दोनों के बीच फ्रेंड्स कितना टोटल, तो टोटल के टोटल फ्रेंड्स आप यहाँ से सत्ताईस माइनस बाईस कर लेनी है, जो कि आपको यहाँ से मिलेगा सत्ताईस माइनस बाईस मिलेगा पाँच। अब देखेंगे पाँच तो नहीं हो सकता है, आप आंसर पाँच भी कर सकते हैं बट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ से सत्ताईसवां स्थान, एक तो बाईसवां स्थान लिया गया है, एक सत्ताईसवां, यानी कि माइनस इसमें आप टू कीजिएगा तो यहाँ से फ्रेंड्स आपको थ्री आ रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स आपका A is right answer, option number A is correct answer. तो आप ए के साथ आंसर्स लेके चलेंगे। जहां भी समझना है फ्रेंड्स, दिक्कत है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कर लेंगे, प्रत्येक क्वेश्चन के सॉल्यूशंस आपको जरूर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप स्क्रीन पे, निम्नलिखित प्रश्न चिन्ह वाट के जगह पे कौन सी संख्या आएगी। फ्रेंड्स यहाँ जो आप देख रहे हैं वाट के स्थान यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी, यानी कि इन दोनों टर्म्स में फ्रेंड्स ऐसा क्या किया गया है जो बयालीस लाया गया है, चार और पांच में फ्रेंड्स ऐसा क्या किया गया जो तिरसठ लाया गया, उसी प्रकार तीन और छह में ऐसा क्या करेंगे जो फ्रेंड्स वाट का मान आएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है ये। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिएगा क्या करनी है आपको, अगर हम तीन का स्क्वायर करते हैं पांच का स्क्वायर करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ से पच्चीस मिलता है, यहाँ से एक मिलता है, छब्बीस मिलता है, जो कि फ्रेंड्स आपको ये नहीं मिल पा रहा है। हाँ जी, ये नहीं मिल पा रहा है। तो अब देखना है फ्रेंड्स आपको बहुत ही सिंपल, बहुत ही मैं आसान बता देता हूँ ताकि आप एग्जाम्स में छोड़ के नहीं आएंगे इस तरह के प्रश्न को। अगर फ्रेंड्स आप तीन का क्यू करते हैं और पाँच का क्यू करते हैं तो तीन का क्यू होता है फ्रेंड्स कितना, सॉरी एक का क्यू जो होगा फ्रेंड्स एक ही होगा, और पांच का अगर आप क्यू करते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ से एक सौ पच्चीस होता है। ठीक है, अब इन दोनों को फ्रेंड्स अगर हम ऐड कर लेते हैं तो आपको मिलता है एक सौ छब्बीस, और इसे डिवाइड कर लीजिए फ्रेंड्स तीन से। क्यों? इसलिए हम के फ्रेंड्स हमें बयालीस लाना ही लाना है। तो फ्रेंड्स हम जिस जैसे ही इसे तीन से डिवाइड करते हैं तो हमें बयालीस मिल जाता है। सेम चीज सेम प्रोसेस हम इसके करके देखते हैं फ्रेंड्स, अगर वह भी इसमें आ रहा है तो सेम कंडीशन इसमें भी अप्लाई होगा ही होगा। तो फ्रेंड्स अगर हमने यहाँ पे तीन का क्यू किया था, पांच का क्यू किया था, दोनों को ऐड करके तीन से भाग किया था, सेम करेंगे चार का क्यू पांच का क्यू, तो चार का क्यू फ्रेंड्स आपको क्या मिलता है, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ मिलता है। पांच का क्यू अभी जस्ट हमने किया एक सौ पच्चीस होता है, दोनों को हमको ऐड करना है। तो जब हम फ्रेंड्स यहाँ से चार पाँच नौ छः दो आठ और एक, एक सौ नवासी में जब फ्रेंड्स हम यहाँ भी तीन से डिवाइड दिए थे तो यहाँ भी हम अगर तीन से डिवाइड देते हैं तो हमें यहाँ से कट रहा है फ्रेंड्स तीन से छः और तीन, यानी कि तिरसठ जो फ्रेंड्स हमें मिल रहा है। यानी कि कहीं ना कहीं फ्रेंड्स हम ये जो कर रहे हैं, जो हम ये कर रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ से एक सौ छब्बीस बाई थ्री था ना, और ये हमने ये किया, तो सेम कंडीशन सेम प्रोसेस हम इसमें भी कर सकते हैं ना, क्यों नहीं कर सकते हैं जी, जरूर करेंगे। तीन का क्यू छः का क्यू, तो तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस। हाँ जी फ्रेंड्स, तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस प्लस छः तिहाई छः छः के छत्तीस और छत्तीस छः के होता है फ्रेंड्स दो सौ सोलह, कितना होता है दो सौ सोलह, ठीक ना। अब इन दोनों को अगर आप ऐड करते हैं तो छः छः बारह एक तेरह का तीन बचा एक, हाँ जी फ्रेंड्स जोड़ना भी आपको, तो दो सौ तैंतालीस, और हमें क्या करते हैं फ्रेंड्स सभी में हम तीन से डिवाइड करते हैं तो इसमें भी हम तीन से डिवाइड कर लेंगे। तो तीन से जब डिवाइड किए फ्रेंड्स तीन अट्ठे चौबीस, तीन इकाई तीन, यानी कि फ्रेंड्स वाट के स्थान पे जो आएगा वह आएगा इक्यासी, जो कि ऑप्शन नंबर सी दे रखा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये क्लास आप समझ गए होंगे, क्वेश्चन आप समझ गए होंगे, आपको दिक्कत नहीं होगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के पास।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या कहता है फ्रेंड्स आपसे कि यदि किसी कूट भाषा में ए को दो और वी को तीन लिखा जाता है तो उसे कूट भाषा में डी ई ए एफ को फ्रेंड्स क्या लिखा जाएगा। बिल्कुल आसान है, सिंपल है, बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ए को क्या लिखा जाता है, दो लिखा जाता है। फ्रेंड्स यहाँ ए को दो लिखा जाता है जबकि ए का मान हमेशा एक होता है, और वी को फ्रेंड्स यहाँ से तीन लिखा जाता है जबकि वी का मान हमेशा और हमेशा फ्रेंड्स दो होता है, A one V two, but एक बढ़ा के लिखा जाता है यानी कि एक ऐड करके लिखा जाता है। तो उसी प्रकार फ्रेंड्स यहाँ से आपको डी ई ए और एफ दे रखा है, यानी कि डी का वैल्यू होता है फ्रेंड्स फोर, डी का वैल्यू कितना होता है फोर होता है, तो उसमें एक ऐड कर लिया तो फ्रेंड्स यहाँ से फाइव हो जाएगा। ई का वैल्यू होता है फ्रेंड्स फाइव और इसमें वन ऐड कर लिया गया तो फ्रेंड्स यहाँ से आया सिक्स। ए का वैल्यू आप देख सकते हैं यहाँ से टू रखा गया है और एफ का वैल्यू होता है फ्रेंड्स सिक्स, तो यहाँ से फ्रेंड्स सेवन हो जाएगा क्वेश्चंस के अनुसार। तो छप्पन सत्ताईस जहां भी होगा वह रहेगा इसका राइट आंसर, यानी कि friends option number A is right answer, option number A is correct answer. Friends मैं उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चंस आप समझ गए होंगे, इसमें आपको कहीं भी दिक्कत नहीं हुई होगी। नंबर नेक्स्ट, और ये रहा लास्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे। बिल्कुल फ्रेंड्स इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे, S I G N I F I C A N T शब्द में अक्षरों का ही प्रयोग कर निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है। फ्रेंड्स ये ध्यान देने वाली बात है, नहीं बनाया जा सकता फ्रेंड्स, यानी कि इस शब्द से नीचे जो ऑप्शंस दे रखा है चार ऑप्शंस, कौन से शब्द नहीं बनेगा। तो फ्रेंड्स देखनी है यहाँ से आपको, और कभी-कभी इसी में पूछा जाता है कि कौन से शब्द बनाया जा सकता है, तो दोनों प्रश्नों को ध्यान रखेंगे। यहाँ से नहीं वाली बात आ रही है, तो friends S C A N T देखना है, यहाँ से एस, इस तरह के प्रश्नों को देखना है कि जितने भी लेटर है इस लेटर में मौजूद है, तो S C A N T देखिए ये सभी चीज यहाँ पे मौजूद है, यानी बनाया जा सकता है, ठीक ना। अब देखेंगे F A C T, F A C T friends देखेंगे यहाँ से एफ दे रखा, मैं यहाँ से हटा देता हूँ इसको। यहाँ देखेंगे एफ ए सी और टी सभी चीज दे रखा है फ्रेंड, तो यह भी बनाया जा सकता है, यह भी बनाया जा सकता है। अगली क्वेश्चन S I G H T, तो फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ दूर दूर से आपको एच कहीं नहीं दिख रहा है। फ्रेंड्स इस लेटर में देखेंगे एच आपको कहीं नहीं दिख रहा होगा फ्रेंड्स, एच कहीं, यानी कि ये जो लेटर है ना ये बनाया जा ही नहीं सकता फ्रेंड्स। तो option number C is right answer, यानी कि फ्रेंड्स इस लेटर में दूर दूर तक एच कहीं भी संपर्क में नहीं है, जो कि इसमें एच दे दिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ से ऑप्शन नंबर सी मिल चुका है, option number C is right answer, option number C is correct answer. तो फ्रेंड्स मैं आपसे उम्मीद तो करूंगा कि प्रश्न आप समझ गए होंगे, कहीं भी दिक्कत नहीं होगी। फ्रेंड्स अगर ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी, ये क्लास आपको फ्रेंड्स बढ़िया लगी होगी, तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही फ्रेंड्स बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको अगली वीडियो अगली लाइव की इसी तरह के सारी नोटिफिकेशंस मिलता रहेगा। और कहीं फ्रेंड्स आपको वीडियो ढूंढने की जरूरत नहीं होती है, सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नई जोश नई एनर्जी नई मॉर्निंग के साथ। तब तक नमस्कार। सभी फ्रेंड्स अपने आसपास स्वच्छ बनाए रखेंगे। आप सभी साथियों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।